उनका बाबा साहब के प्रति क्या सम्मान है कि उनकी महिला पुलिस जो है बाबा साहब की फ़ोटो को इस तरीके से तोड़ती है, टुकड़े करती है, उसको छिन्न-भिन्न करती है, तो आप समझ सकते हैं कि इनकी बाबा साहब के प्रति क्या सम्मान है। एक महिला की अस्मिता के प्रति क्या सम्मान है कि कपड़े फाड़ने की नौबत आ जाती है, तो आप समझ सकते हैं कि इनकी सोच कैसी है। ये सिर्फ महिलाओं को का इस्तेमाल करना चाहते हैं वोट की राजनीति करने के लिए। अगर कोई सशक्त पढ़ी-लिखी महिला आना चाह रही है, तो उसको दमन करने का काम कर रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि कैसी दोहरी नीति अपनाई जा रही है। ये महिलाओं को डराना चाहते हैं कि जो अपनी आवाज़ उठाएगा उसका इस तरीके से हाल किया जाएगा कि चौराहे पे कपड़े फाड़े जाएँगे ताकि कोई महिला राजनीति में आने से डरे, अपने विचारों की अभिव्यक्ति की आज़ादी को रखने से।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सुमित और एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का BharatDastak के ऊपर। जैसा कि आप लोग जानते हो, एक घटनाक्रम हुआ है भोपाल में, जिसकी चर्चा पूरे देश में है। आज वही महिला दलित आईएएस हमारे साथ है, जिनका नाम है निशा बांगरे। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पे।
Thank you.
मैम, ये जो घटनाक्रम हुआ है, जिस प्रकार से बोर्ड ऑफिस में डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर की प्रतिमा के सामने बाबा साहब की फोटो फाड़ी गई, आपके कपड़े फाड़े गए, इसको लेकर आपका सबसे पहला रिएक्शन क्या है, ये बताइए।
देखिए, आप देख सकते हैं कि संविधान का बिल्कुल गला घोटना चाह रहे हैं ये, लोकतंत्र की हत्या करना चाह रहे हैं। बाबा साहब की मूर्ति के आगे, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में बाबा साहब की मूर्ति के आगे उन्हीं की बेटी को, उनका खून है मेरे अंदर, उन्हीं की बेटी को जिस तरीके से निर्वस्त्र करने का काम ये करना चाह रहे थे, तो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की आत्मा कितनी रोई होगी। लोकतंत्र को खत्म करना चाह रहे हैं। स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने जिस आकांक्षा और अपेक्षा के साथ आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी, आज वो खतरे में मुझे नजर आ रही है। संविधान को चलाने वाले लोग आज इतने भ्रष्ट हो चुके हैं, इनके अंदर कोई भावना नहीं है कि संविधान के हिसाब से कार्य करें, शपथ लेते हैं संविधान की, लेकिन कार्य करते हैं ये खुद के लिए। तो ये बड़ा ही अ, ये एक काले अक्षरों में लिखे जाने वाला अध्याय मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा उनकी पुलिस के गुंडों को भेजकर किया गया। जिस बर्बरतापूर्ण व्यवहार के साथ आपने देखा होगा कि इन्होंने कार्य किया, जैसे हम अपराधी हैं, आतंकवादी हैं। तो ये बड़ा ही निंदनीय और शर्मनाक है, मध्य प्रदेश की जनता इसका जवाब देगी।
बाबा साहब का एक कोट है, जिस समाज की महिला पढ़ी लिखी नहीं होती वो समाज कभी तरक्की नहीं कर सकता। आप पढ़ी लिखी महिला हैं, आप डीएसपी रही है, आईएएस रही है, लेकिन बाबा साहब की बेटी होने के बाद भी आपके साथ इस प्रकार का व्यवहार शिवराज सिंह की पुलिस ने किया, इसको लेकर आप भाजपा को क्या कहना चाहेंगे?
आप इससे भाजपा का असली चरित्र देख सकते हैं कि उनको हाँ, उनका बाबा साहब के प्रति क्या सम्मान है कि उनकी महिला पुलिस जो है बाबा साहब की फ़ोटो को इस तरीके से तोड़ती है, टुकड़े करती है, उसको छिन्न-भिन्न करती है, तो आप समझ सकते हैं कि इनकी बाबा साहब के प्रति क्या सम्मान है।
वो तो लाडली बहना योजना निकाल रहे हैं।
एक महिला की अस्मिता के प्रति क्या सम्मान है कि कपड़े फाड़ने की नौबत आ जाती है, तो आप समझ सकते हैं कि इनकी सोच कैसी है। ये सिर्फ महिलाओं को का इस्तेमाल करना चाहते हैं वोट की राजनीति करने के लिए। अगर कोई सशक्त पढ़ी-लिखी महिला आना चाह रही है, तो उसको दमन करने का काम कर रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि कैसी दोहरी नीति अपनाई जा रही है। ये महिलाओं को डराना चाहते हैं कि जो अपनी आवाज़ उठाएगा उसका इस तरीके से हाल किया जाएगा कि चौराहे पे कपड़े फाड़े जाएँगे ताकि कोई महिला राजनीति में आने से डरे, अपने विचारों की अभिव्यक्ति की आज़ादी को रखने से डरे।
और भी कोई कमिश्नर्स है, आईएएस है, उनके इस्तीफे मंजूर हो जाते हैं, लेकिन आपको ऐसा लग रहा है कि आपके साथ ही शोषण हो रहा है।
आपके साथ ही दुर्व्यवहार कर रही है सरकार, क्योंकि आपका इस्तीफा एक्सेप्ट नहीं कर रही।
क्योंकि मैं अम्बेडकरवादी हूँ, बाबा साहब मेरे आदर्श हैं।
क्या आम्बेडकरवादी होना गलत है?
गलत है भाजपा की नज़र में, भाजपा तो चाहती ही है कि सारे अम्बेडकरवादी खत्म हो जाएँ, ये कट्टरपंथी विचारधारा अपना ले, संविधान को ना माने, इनकी विचारधारा को अपनाए, इनका उद्देश्य यही है। तो बाबा साहब के अनुयायी होना, एक मानवतावादी सोच होना, यही हमारा कसूर है। हम अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ रहे हैं, यही हमारा कसूर है। भाजपा नहीं चाहती कि जो है सर्वधर्म की बात करे, इसीलिए ये सारे कुकृत्य कर रही है।
ये जो पूरा मामला शुरू हुआ है, आपके घर पे एक प्रोग्राम था सर्वधर्म, आपके घर का उद्घाटन, उसको लेकर ये सारा मामला शुरू हुआ है। तो आपको ऐसा नहीं लगता कि वो आपका जो कार्यक्रम तो पॉलिटिकली मोटिव कार्यक्रम था आपके घर का?
बिल्कुल नहीं, सर्वधर्म का कार्यक्रम था, सभी धर्मों के धर्मगुरु थे, भगवान बुद्ध की अस्थियाँ थाईलैंड से आई थी, उसमें कोई भी राजनीतिक व्यक्ति नहीं था किसी भी पार्टी का मंच पर, या हमने किसी विशेष पार्टी के लिए किया हो। ये हमारा पर्सनल प्रोग्राम था जिसके कन्वीनर मेरे हस्बैंड थे और जिसके ऑर्गेनाइजर गगन मलिक फाउंडेशन था। ये मेरे स्वयं के मकान का उद्घाटन था। हम हमेशा शिक्षा के क्षेत्र में, बच्चों को अच्छे संस्कार देने के क्षेत्र में काम करना चाहते हैं, इसीलिए ये कार्यक्रम रखा गया था। और मध्य प्रदेश सरकार नहीं चाहती थी, वो डर के कारण जो है कि उनका जो वहाँ का विधायक है वो हार जाएगा, इसीलिए उन्होंने रोकने का काम किया।
प्रशासनिक सेवा छोड़कर चुनाव लड़ना ही आप समाज के लिए भलाई कर सकती है, अन्यथा प्रशासनिक सेवा में रहकर समाज की भलाई नहीं कर सकती।
बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। मैं इंजीनियर थी अमेरिका की मल्टीनेशनल कंपनी में, पंक्ति के अंतिम व्यक्ति तक पहुँचने के लिए लोक सेवा आयोग की मैंने परीक्षा दी। जब लोक सेवा आयोग के अधिकारी रहते हुए इस तरीके से मेरे साथ बर्ताव किया जा रहा है, बर्बरतापूर्ण, हमारे अधिकारों को नहीं हम प्राप्त कर पा रहे हैं, तो ऐसी नौकरी में रहने का क्या फ़ायदा। मेरा सुख भोगने का या पद पे जाने का कोई उद्देश्य नहीं रहा। अगर होता तो मैं इसी में कलेक्टर बनती। उद्देश्य मेरा है चुनाव लड़ना भी नहीं, उद्देश्य मेरा है कि संविधान के अधिकारों की रक्षा हो। ये लोकतंत्र बचा रहे हैं, हम लोकतंत्र के प्रहरी जो हैं अपनी जान देने को भी तैयार है, लेकिन संविधान जिंदा रहना चाहिए।
कल या परसों आपकी हाई कोर्ट में हेयरिंग है, अगर मान लीजिए इस्तीफा मंजूर हो जाता है तो चुनाव तो आप लड़नी लड़ेगी ही, आपने घोषणा कर दी है, तो कोई पार्टी विशेष जिसके साथ आप जाना चाहती है?
अब हमारी विचारधारा जिसके साथ मेल खाएगी और जो टिकट देना चाहेगा तो हम उसके साथ जाएंगे।
ऐसी कौन सी पार्टी जिस जिसकी विचारधारा आपसे मेल खाती
सभी पार्टियां कांटेक्ट में हैं। अभी दिग्विजय सिंह जी का संदेश आया कि वो मिलने आ रहे हैं। उस दिन हमारे या, न्याय यात्रा में भी विभा पटेल जी जो महिला कांग्रेस अध्यक्ष हैं वो उसमें शामिल हुई थी, जिला अध्यक्ष मोनू सक्सेना जी उसमें आए थे और पीसी शर्मा जी पूर्व मंत्री जो हैं वो आए थे।
है?
तो कांग्रेस हमारे साथ दिख रही है। अब देखते हैं आगे क्या बातचीत होती है।
आंवला सीट माना जा रहा है कि आप वहीं से चुनाव लड़ने वाली है, तो आंवला ही क्यों चुना आप? मूल मूलत तो शायद आपका नेटिव बालाघाट है।
हम तो वसुधैव कुटुंबकम को मानने वाले लोग हैं। नेटिव तो फिर वैसे आप देखेंगे तमाम प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री अपने नेटिव प्लेस से भी कहाँ लड़ते हैं।
नहीं, अक्सर क्या होता है कि जो आईएएस रहते हैं पद छोड़ के वीआरएस लेने के बाद अपने नेटिव प्लेस से ही चुनाव लड़ते हैं। आपने आंवला क्यों चुना?
मेरे लिए सभी राज्य, सभी जो ज़िले हैं एक जैसे हैं। मैं बालाघाट में जन्मी हूँ, मेरी पढ़ाई बालाघाट भोपाल में विदिशा में हुई है। उसके बाद मैंने गुड़गांव दिल्ली में नौकरी की है, मल्टीनेशनल कंपनी के विदेशों में काम किया है। मेरे हस्बैंड बिहार के हैं, रहते वो छत्तीसगढ़ में हैं, हम रहते हरियाणा में हैं, दिल्ली में हमने काम किया है। तो मेरे लिए तो पूरा देश एक है। तो आमला जो विधानसभा है, क्योंकि मेरे वो कर्मभूमि रही है, मैं, मैं वहाँ एसडीएम रही हूँ, मैंने एक लंबा कार्यकाल वहाँ बिताया है, लोगों ने मुझे अपनाया है, मैं उनको अपना मानती हूँ, वो मुझे अपना मानते हैं। इससे बड़ी बात कोई हो नहीं सकती और आमला की जनता मेरे साथ है।
ये बात तो हो गई इस्तीफा मंजूर होने की बात की, अगर इस्तीफा मंजूर नहीं होता है उसके बाद क्या प्लान है?
तो हम अपने लोकतंत्र की लड़ाई लड़ते रहेंगे, जिस भी तरीके से हमें लड़ना पड़े, हम संविधान की रक्षा के लिए लड़ते रहेंगे।
ये संविधान की रक्षा कहाँ हो रही है? आप देख रहे हो बाबा साहब की फोटो फाड़ दी गई, तब भी कोई इतना मुद्दा किसी किसी पार्टी ने नहीं उठाया ना।
तो उसके लिए तो हम लड़ रहे हैं ना।
बाबा साहब की फोटो फाड़ दी गई इतने बड़े महापुरुष की, तब भी किसी पार्टी ने मुद्दा नहीं उठाया उसको।
उठाया है सब बहुत, कांग्रेस ने भी उठाया, दिग्विजय सिंह जी ने ट्वीट किया है और भी दिग्विजय कांग्रेस की तरफ से के के मिश्रा जी ने ट्वीट किया है। अभी मैंने देखा नहीं है, मैं रात में आई हूँ। तो ये तो सभी लोग और काफ़ी धार्मिक और सामाजिक संगठन भी इसकी जो है निंदा कर रहे हैं, ज्ञापन दे रहे हैं। आप इंदौर कलेक्ट्रेट का पूछिए, सीहोर कलेक्ट्रेट, छिंदवाड़ा, सभी जगह ज्ञापन दिए जा रहे हैं। जनता में आक्रोश है और रोष है और इसका जवाब विधानसभा के चुनाव में दिखेगा।
आप एक पढ़ी लिखी महिला रही, डीएसपी रही, अपने समाज की लड़कियों को क्या संदेश देना चाहेंगी?
आप देख तो रहे हैं कि भाजपा जो एक तरफ एक तरफ आरक्षण दे, दे महिलाओं को आरक्षण देने की बात कर रही है राजनीति में, और दूसरी तरफ अगर कोई आना चाह रही है तो उसका चीर हरण किया जा रहा है।
दलित समाज की लड़कियों को। मैडम वो आरक्षण देने की तो बात कर रही है, लेकिन वो कोटे में कोटा नहीं दे रही है ना।
वही तो आप उनकी मंशा को देख सकते हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि पढ़े लिखे लोगों को अब राजनीति में आने की ज़रूरत है। अच्छे लोगों को जो अच्छी विचारधारा के साथ संविधान की रक्षा करना चाहते हैं, ऐसे लोगों को अब राजनीति में, और अधिकारी भी जो बनते हैं, लोक सेवा आयोग उनका चयन करती है और वो लोगों की सेवा करने आते हैं, वो भी अब सिर्फ चापलूसी करने के लिए बैठी हुई है, तो उनको भी छोड़ करके जो है बीजेपी ज्वाइन कर लेना चाहिए। और अगर किसी को इन सर्विसेज में आना है तो वो जनता की सेवा के भाव से आए, राजनीति में भी जनता की सेवा के भाव से आए, ना कि स्वयं के स्वार्थ से आए।
आपको लगता है अगर 33 परसेंट जो आरक्षण बिल है महिलाओं को वो पास हो जाता है तो उसमें भी S C S T O B C की महिलाओं को या फिर पसमांदा मुसलमानों को आरक्षण होना चाहिए महिलाओं को भी?
बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि ये सामाजिक न्याय की बात है। आप अधिक महिलाओं को आरक्षण देने की बात कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इससे वंचित वर्ग वंचित ना रह जाए, ये भी ध्यान रखने की ज़रूरत है।
तो दोस्तों ये थी हमारे साथ निशा बांगरे जी, जो अपना इस्तीफा देना चाहती है, लेकिन जो शिवराज सरकार है वो इस्तीफा एक्सेप्ट कर नहीं रही है। हालांकि जो भी आगे होगा हम आपको देते रहेंगे, तो देखते रह करिए Bharat Dastak.